वेलकम फ्रेंट्स स्वागत है आपके अपने चैनल टेक्निकल आरके 3.0 में फ्रेंट्स आज हम आपको इस वीडियो में ये बताएंगे कि आप कोटक 811 की चेक बुक और पास बुक कैसे अपलाई कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में फ्रेंट्स ये हमारी कोटक 811 की चेक बुक है और ये हमारी कोटक 811 की पास बुक है फ्रेंट्स ये हमें कोटक 811 के अकाउंट में बिल्कुल फ्री मिली है इसका हमें कोई चार्जिस नहीं देना पड़ा है और आप इसे कैसे अपलाई कर सकते हैं आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे अगर आपको आमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और जितना हो सकें वीडियो को सेर करें अगर आपको ये देखना है कि आप 811 अकाउंट की चाक बुक और पास्बुक कैसे अपलाई कर सकते हैं तो आप वीडियो के लास्ट में जाकर देख सकते हैं आप जाएए अपने कोटक 811 की अप्लीकेशन में जाएए अपने कोटक 811 की अप्लीकेशन में अप्लीकेशन में जाकर आप क्लिक करिए चेक बुक रिक्वेस्ट पर और अपना एम पिन डाल दीजिए उसके बाद चेक बुक पर ओके करिए और रिक्वेस्ट चेक बुक पर ओके कर दीजिए और कन्फर्म रिक्वेस्ट पर कन्फर्म कर दीजिए आपकी checkbook apply हो जाएगी अब हम आपको बताते है past book कैसे apply करनी है आपको जाना है service request में और activate and day activate of past book पर ok करना है और अपनी past book activate कर लेनी है Friends हमारी Passbook Activate है इसलिए Deactivate का Option दिखाई दे रहा है Thank you Friends हमारी वीडियो देखने के लिए